नमस्कार दोस्तों, मैं Akash Lokhande स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल में। तो दोस्तों, ये है हमारा spoken English series का day 7. पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जब भी हमारा सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर हो, यानी ही, she, it, सूरज या फिर माधवी, राहुल, अगर इनका नाम हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस सेंटेंस में आने वाले वर्ब के साथ यानी एक्शन वर्ड के साथ हम एस या फिर ई एस का इस्तेमाल कर रहे थे। जैसे अगर मुझे बोलना है सूरज टीवी देखता है, अजय क्रिकेट खेलता है, तो उसके साथ हम एस और ई एस का इस्तेमाल कर रहे थे, तो हमारे एग्जाम्पल बनते थे कि Suraj watches TV, Ajay plays cricket. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरीके से हमें negative sentences बनाने हैं। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा सेंटेंस था उसे देखते हैं। अगर मुझे बोलना है कि मैं मोबाइल का इस्तेमाल नहीं करता हूं, तो इसको हम बोल सकते हैं I do not use mobile. ये हमें बहुत अच्छे तरीके से आता है। लेकिन अगर मुझे बोलना है कि सूरज मोबाइल का इस्तेमाल नहीं करता, तो इसको हम कैसे बोल सकते हैं? तो फिर से यहाँ पे रूल एक बार आपको याद दिला दूं कि जब भी हम आई, वी, यू और दे के, दे के साथ negative sentences बनाने की कोशिश कर रहे थे, तब हम do का इस्तेमाल कर रहे थे। जैसे I do not, we do not, you do not या फिर they do not. लेकिन क्योंकि अब हम थर्ड पर्सन सिंगुलर को इस्तेमाल कर रहे हैं हमारे सब्जेक्ट के तौर पे, जैसे ही, she, it, सूरज, माधवी, तो हम do के बजाय does का इस्तेमाल करेंगे। तो हमारा सेंटेंस कुछ ऐसे बनेगा, सूरज मोबाइल का इस्तेमाल नहीं करता, Suraj does not use mobile, Suraj does not use mobile. इसी तरीके से अगर हम कुछ और एग्जाम्पल देखें कि अजय अपने दोस्तों से नहीं मिलता, अजय अपने दोस्तों से नहीं मिलता, तो वो सेंटेंस बन जाएगा Ajay does not meet his friends, Ajay does not meet his friends. अब यहाँ पे हम does का इस्तेमाल करें तो मीट के साथ एस या ई एस लगाने की जरूरत नहीं है। एक और एग्जाम्पल अगर देखें इसको अच्छी तरीके से समझने के लिए, सूरज को चॉकलेट पसंद नहीं है, सूरज को चॉकलेट पसंद नहीं है, तो इसको हम बोल सकते हैं Suraj does not like chocolate, Suraj does not like chocolate. अब इस कॉन्सेप्ट को और अच्छी तरीके से समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो हमारा अगला एग्जाम्पल है कुणाल तेज नहीं दौड़ता, कुणाल तेज नहीं दौड़ता, तो इसको हम बोल सकते हैं Kunal does not run fast, Kunal does not run fast. हमारा अगला एग्जाम्पल, संकेत किसी की नहीं सुनता, संकेत किसी की नहीं सुनता, तो इसको हम बोल सकते हैं Sanket does not listen to anyone, Sanket does not listen to anyone. हमारा अगला एग्जाम्पल, हर्षल ठीक से पढ़ाई नहीं करता, हर्षल ठीक से पढ़ाई नहीं करता, तो इसको हम बोल सकते हैं Harshal does not study properly. Harshal does not study properly. हमारा अगला एग्जाम्पल, अमीषा रोती नहीं है। अमीषा नहीं रोती है, तो इसको हम बोल सकते हैं Amisha does not cry. Amisha does not cry. अगला एग्जाम्पल, मेरी माँ कार नहीं चलाती। मेरी माँ कार नहीं चलाती, तो इसको हम बोल सकते हैं my mom does not drive car. My mom does not drive car. अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। मेरी बहन खाना नहीं बनाती। मेरी बहन खाना नहीं बनाती, तो इसको हम बोल सकते हैं my sister does not cook food. My sister does not cook food. हमारा अगला एग्जाम्पल, सोनाली किसी बात की चिंता नहीं करती। सोनाली किसी बात की चिंता नहीं करती, तो इसको हम बोल सकते हैं Sonali does not worry about anything. Sonali does not worry about anything. हमारा अगला एग्जाम्पल, समीक्षा अपनी बहन से नहीं लड़ती। समीक्षा अपनी बहन से नहीं लड़ती, तो इसको हम बोल सकते हैं Samiksha does not fight with her sister. Samiksha does not fight with her sister. हमारा अगला एग्जाम्पल, प्राजक्ता मेरी मदद नहीं करती। प्राजक्ता मेरी मदद नहीं करती, तो इसको हम बोल सकते हैं Prajakta does not help me. Prajakta does not help me. हमारा अगला एग्जाम्पल, पंकज मेरे साथ काम नहीं करता। पंकज मेरे साथ काम नहीं करता, तो इसको हम बोल सकते हैं Pankaj does not work with me. Pankaj does not work with me. हमारा अगला एग्जाम्पल है सचिन क्रिकेट नहीं खेलता। सचिन क्रिकेट नहीं खेलता, तो इसको हम बोल सकते हैं Sachin does not play cricket. Sachin does not play cricket. हमारा अगला एग्जाम्पल, विराट मुंबई में नहीं रहता। विराट मुंबई में नहीं रहता, तो इसको हम बोल सकते हैं Virat does not live in Mumbai. Virat does not live in Mumbai. हमारा अगला एग्जाम्पल, धीरज अपना काम पूरा नहीं करता। धीरज अपना काम पूरा नहीं करता, तो इसको हम बोल सकते हैं Dheeraj does not complete his work. Dheeraj does not complete his work. हमारा अगला एग्जाम्पल, आदित्य समस्याओं को नहीं समझता। आदित्य समस्याओं को नहीं समझता, तो इसको हम बोल सकते हैं Aditya does not understand problems. Aditya does not understand problems. अगला एग्जाम्पल, अविनाश हिंदी नहीं बोलता। अविनाश हिंदी नहीं बोलता, तो इसको हम बोल सकते हैं Avinash does not speak Hindi. Avinash does not speak Hindi. और कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। विक्रम सूरज को फॉलो नहीं करता। विक्रम सूरज को फॉलो नहीं करता। Vikram does not follow Suraj. Vikram does not follow Suraj. हमारा अगला एग्जाम्पल, प्राची को मीठा पसंद नहीं है। प्राची को मीठा पसंद नहीं है, तो इसको हम बोल सकते हैं Prachi does not like sweet.
Prachi does not like sweet. हमारा अगला एग्जाम्पल, मेरा पड़ोसी मुझे परेशान नहीं करता। मेरा पड़ोसी मुझे परेशान नहीं करता, तो इसको हम बोल सकते हैं my neighbour does not trouble me. My neighbour does not trouble me. हमारा अगला एग्जाम्पल, मेरा मोबाइल तेज़ी से काम नहीं करता। मेरा मोबाइल तेज़ी से काम नहीं करता, तो इसको हम बोल सकते हैं my mobile does not work fast. My mobile does not work fast. और हमारा आखिरी एग्जाम्पल, अरिजीत डांस नहीं करता। अरिजीत डांस नहीं करता, तो इसको हम बोल सकते हैं Arijit does not dance. Arijit does not dance. तो ये थे दोस्तों कुछ एग्जाम्पल्स जो मैं आपके लिए लेके आया था। अब हम चलते हैं वीडियो के एंड पार्ट की तरफ। अब यहाँ पे आपके लिए आएगा एक छोटा सा टेस्ट, देखते हैं आप कितने सवालों के सही जवाब दे सकते हो। तो हमारा सबसे पहला सवाल है, मेरी माँ को टीवी देखना पसंद नहीं है। मेरी माँ को टीवी देखना पसंद नहीं है। अक्षय इंग्लिश नहीं बोलता। अक्षय इंग्लिश नहीं बोलता। अभिषेक फिल्मों में काम नहीं करता। अभिषेक फिल्मों में काम नहीं करता। रमन अपने कर्मचारियों को या फिर एम्प्लॉयज़ को नहीं समझता। रमन अपने कर्मचारियों को नहीं समझता। मेरा भाई रोज़ पढ़ाई नहीं करता। मेरा भाई रोज़ पढ़ाई नहीं करता। अस्मिता खाना नहीं बनाती। अस्मिता खाना नहीं बनाती। सुजय कार नहीं चलाता। सुजय कार नहीं चलाता। सूरज जंक फूड नहीं खाता। सूरज जंक फूड नहीं खाता। आकर्ष अपनी कार किसी को नहीं देता। आकर्ष अपनी कार किसी को नहीं देता। मेरा दोस्त कसरत नहीं करता। मेरा दोस्त कसरत नहीं करता। दोस्तों आप यहाँ पे वीडियो को पॉज कर सकते हो और आराम से सोच सकते हो कि इन सवालों के जवाब क्या है। अब देखते हैं इन सवालों के जवाब। तो जो हमारा सबसे पहला सवाल था, मेरी माँ को टीवी देखना पसंद नहीं है, तो इसको हम बोल सकते हैं my mom does not like to watch TV. My mom does not like to watch TV. हमारा अगला एग्जाम्पल था, अक्षय इंग्लिश नहीं बोलता। अक्षय इंग्लिश नहीं बोलता, तो इसको हम बोल सकते हैं Akshay does not speak English. Akshay does not speak English. हमारा अगला एग्जाम्पल है, अभिषेक फिल्मों में काम नहीं करता, तो इसको हम बोल सकते हैं Abhishek does not work in films. Abhishek does not work in films. हमारा अगला एग्जाम्पल था, रमन अपने कर्मचारियों को नहीं समझता, तो इसको हम बोल सकते हैं Raman does not understand his employees. Raman does not understand his employees. हमारा अगला एग्जाम्पल, मेरा भाई रोज पढ़ाई नहीं करता। मेरा भाई रोज पढ़ाई नहीं करता, तो इसको हम बोल सकते हैं my brother does not study every day. My brother does not study every day.
हमारा अगला एग्जाम्पल था अस्मिता खाना नहीं बनाती। अस्मिता खाना नहीं बनाती तो इसको हम बोल सकते हैं Asmita does not cook food. Asmita does not cook food. हमारा अगला एग्जाम्पल, सुजय कार नहीं चलाता। सुजय कार नहीं चलाता तो इसको हम बोल सकते हैं Sujay does not drive car. Sujay does not drive car. हमारा अगला एग्जाम्पल, सूरज जंक फूड नहीं खाता। सूरज जंक फूड नहीं खाता तो इसको हम बोल सकते हैं Suraj does not eat junk food. Suraj does not eat junk food. हमारा अगला एग्जाम्पल, आकर्ष अपनी कार किसी को नहीं देता तो इसको हम बोल सकते हैं Akarsh does not give his car to anyone. Akarsh does not give his car to anyone. और हमारा आखिरी एग्जाम्पल था मेरा दोस्त कसरत नहीं करता तो इसको हम बोल सकते हैं my friend does not exercise. My friend does not exercise. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी की इंग्लिश सीखने में मदद कर सकता है तो उस तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जाते जाते कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर मेंशन करना कि आपने कितने सवालों के सही जवाब दिए। मैं आपसे मिलता हूं मेरे अगले वीडियो में। Thank you.